नमस्कार FARIDABAD, मैं सौरभ भारद्वाज और एक बार फिर हमारे खास कार्यक्रम विशुद्ध राजनीति में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। एक बार फिर अपने स्टूडियो से लाइव हैं वीओएफ स्टूडियो पॉडकास्ट में और हमारे स्टूडियो पहुँचे हैं रोहित नागर हैं, उनसे बात करेंगे, प्रत्याशी हैं congress की ओर से और तिगांव में चुनाव लड़ रहे हैं। कैसा देख रहे हैं चुनाव को? सबसे पहले तो रोहित जी स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में।
तो धन्यवाद।
जब से congress का टिकट अनाउंस हुआ है पिछले 20 दिनों से रोहित जी आप लगातार घूम रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूएंसी में घूम रहे हैं, क्या-क्या देख रहे हैं,
देखिए, सबसे ज़्यादा तो उत्साह मैं किसी में देख रहा हूँ तो मेरी तिगांव vidhansabha क्षेत्र के युवाओं में देख रहा हूँ, क्योंकि आज उनका हम उम्र हूँ तो वो अपना एक बेहतर भविष्य देख पा रहे हैं कि अपने दिल की बात मुझसे कह पा रहे हैं, कोई बात है। और बड़े बुजुर्गों में भी उत्साह है कि आज किसी नौजवान को टिकट मिली है तो नौजवान ज़रूर उनकी कोई तरक्की कर पाएगा, जो पिछले दस से दस से पंद्रह साल के कार्यकाल में बाकी पूर्व विधायक जो रहे, जो उस कामों को नहीं करवा पाए। तो आज मैं कहना चाहूँगा कि जो बड़े बुजुर्ग भी हैं वो भी अपने बच्चे की तरह मेरे को प्यार दे रहे हैं, मान सम्मान मिल दिया जा रहा है और युवा साथियों में तो उत्साह देखने लायक है।
क्या लग रहा है इन पिछले 20, 22, 25 दिनों में, या यूँ कहें कि पिछले 15 सालों में कौन-कौन सी समस्याएँ इस इलाके में खासतौर से देखने को मिली हैं?
देखिए, समस्याएँ आज मैं जो अपने इलाके में जा रहा हूँ तिगांव vidhansabha क्षेत्र में, तो जो भारी समस्याएँ जो देखने के लिए मिल रही हैं वो जल भराव की हैं, सीवरों की दिक्कत है, बिजली की समस्याएँ हैं। और इन बीजेपी के नेताओं ने प्लॉटिंग तो कर दी, छोटे-छोटे 20 गज के 50 गज के प्लॉट तो काट दिए, वो भी जीपीए पे काटे क्योंकि रजिस्ट्रियां बंद थी। आज लोगों के मन में एक डर ये सताता है कि कल आके हमारे मकानों को कोई तोड़ ना जाए। तो मैं पूछना चाहता हूँ, जब इन भाजपा के नेताओं ने वो प्लॉटिंग करके वो प्लॉट काटे तो कम से कम उनकी रजिस्ट्रियां तो खुलवा देते, तब उनको मकान दिए जाने चाहिए थे। आप ये समझ लीजिए, बांध रोड जो मेरी तिगांव vidhansabha क्षेत्र में पड़ती है, वहाँ पहले सड़क बना दी गई, उसके बाद सड़क को फिर तोड़ा गया, फिर सीवर की लाइन जोड़ दी गई और वो सीवर की लाइन भी ऐसी जोड़ी जहाँ पाइप कहीं कनेक्ट ही नहीं हो पाते थे। तो बड़े दुख की बात है कि कई बार जब सुबह मैं कई बार गया हूँ कॉलोनी में सुबह साढ़े छः सात बजे, जब बच्चों को स्कूल जाते हुए देखा जाता है तो बच्चों के कपड़े कीचड़ में हुए रहते हैं। बड़ी शर्म की बात है। आज लोगों के मन में इन नेताओं ने ऐसा डर बिठाया हुआ है कि किसी को बस्ता नहीं पकड़ने देते, किसी को डरा धमकाया जा रहा है। लेकिन तिगांव vidhansabha क्षेत्र की जनता आपके मन बना चुकी है कि इनके बहकावे में नहीं आने वाली।
जो उनकी समस्याएँ हैं, चाहे जल भराव की हो, चाहे बिजली की हो, चाहे सड़कों की हो, चाहे रोज़गार को लेके जो सबसे बड़ा मुद्दा चल रहा है वो है रोज़गारी का भी, कि आज क्षेत्र का नौजवान बेरोज़गार घूम रहा है। तो आने वाला समय congress का है। मुझे पूरी उम्मीद है कि तिगांव vidhansabha क्षेत्र की जनता में जो ये आज प्यार और उत्साह मुझे मिल रहा है, ये मेरा भरपूर समर्थन रहेगा और उसके बाद मैं अपनी तिगांव vidhansabha क्षेत्र के विकास में कोई कमी नहीं छोड़ूंगा।
रोहित, क्यों नहीं हो पाए विकास, जबकि सेंटर में भी भाजपा की सरकार थी, यहाँ प्रदेश में भी भाजपा की सरकार थी, और तो और नगर निगम में भी ये तमाम पार्षद जो थे, अजय बैंसला से लेकर रवि भड़ाना तक, ये तमाम पार्षद भी भाजपा के ही थे। तो क्यों, क्या वजह रही कि ये विकास नहीं हो पाया है यहाँ?
देखिए, ये लोग विकास की सोच से तो आए, लेकिन इन्होंने सिर्फ अपने विकास का सोचा। ये दुख की बात यह है कि इन सभी ने अपने विकास के बारे में सोचा, क्षेत्र की जनता के बारे में नहीं सोचा। अगर क्षेत्र की जनता के बारे में सोचा होता तो आज जो पिछले पंद्रह साल से तिगांव vidhansabha क्षेत्र के हालात हैं, इतने बदतर हालात नहीं होते। मैं मानता हूं कि दस से दस काम किसी के नहीं हो पाते, लेकिन इन लोगों से दस में से कोई दो काम भी ऐसे नहीं हो सकते हो पाए जो आज यहाँ गिनवा दें कि हमने अपनी तिगांव vidhansabha क्षेत्र की जनता के लिए दो काम भी किए हों। तो जो आदमी सिर्फ केवल और केवल अपने पेट भरने की राजनीति करते हो तो वो दूसरों के भले के बारे में कैसे सोच सकते हैं। आप जहां तक बात करें तिगांव vidhansabha क्षेत्र की, तो दो हज़ार नौ में कृष्णपाल गुर्जर जी विधायक चुने गए, तब वो कहते गए मेरी सरकार नहीं है तो मैं काम कैसे कराऊं। फिर दो हज़ार चौदह में ललित नागर जी चुने गए, वो भी कहते रहे मेरी सरकार नहीं है। फिर दो हज़ार उन्नीस को उठा लीजिए तो राजेश नागर जी चुने गए, और फिर दोनों की आपस में कृष्णपाल गुर्जर जी की और राजेश नागर जी की ऐसी लड़ाई चलती रही। वो कहते रहे राजेश नागर जी की मंत्री जी मुझे काम नहीं करने देते। उन दोनों की आपस की लड़ाई में भुगतना किसी को पड़ा तो मेरी तिगांव vidhansabha क्षेत्र की जनता को भुगतना पड़ा। और मैं तीनों से कहना चाहता हूं, अगर आप तीनों से काम नहीं हो पाए तो इस्तीफा क्यों नहीं दे दिया? क्योंकि जिस क्षेत्र की जनता ने आपको चुनकर भेजने का काम किया, अगर उनके काम नहीं हो पा रहे थे तो आपको इस्तीफा दे देना चाहिए था।
तो अभी जैसा कि सट्टा बाजार आमतौर पर बोल रहा है, बोल रहा है कि आ, congress की सरकार बन रही है, अट्ठावन से लेकर साठ विधायक तक congress की जीत रहे हैं, तो क्या लगता है तिगांव की जनता के मन में क्या चल रहा है?
देखिए, तिगांव vidhansabha क्षेत्र की जनता ये मन बना चुकी है कि अब की बार congress की सरकार आ रही है, congress का साथ देने का काम कर रही है। एक बात ज़रूर है जो मुझे भी कई इलाकों में देखने के लिए मिली मेरी तिगांव vidhansabha क्षेत्र की जनता, कि इन बीजेपी के नेताओं ने एक डर का माहौल बनाया हुआ है।
मैं किसी व्यक्ति विशेष का नाम नहीं लेता, लेकिन ये जो डर का माहौल बनाया हुआ है, क्षेत्र की जनता उस डर का माहौल का जवाब पाँच अक्टूबर को वोट की ताकत पे देने का काम करेगी और जब आठ अक्टूबर को डब्बे खुलेंगे तब उन नेताओं को पता लगेगा कि डर सिर्फ भारी डर था और वो जब वोट की ताकत में होकर निकलेगा तब पता लगेगा कि congress का विधायक तिगांव vidhansabha क्षेत्र से जीतने जा रहा है।
रोहित, अभी भी जो खबरें आ रही हैं वो ये आ रही हैं कि बीजेपी में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। जो तिगांव vidhansabha क्षेत्र है वहाँ सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। खबर है कि अजय बैंसला जो हैं वो लगातार विरोध कर रहे हैं प्रत्याशी का, और राजेश नागर और अजय बैंसला के बीच जो मनमुटाव है वो कहीं ना कहीं चुनाव के नतीजों के रूप में भी दिखाई देगा।
देखिए, ये चुनाव ललित नागर नहीं लड़ रहा, ये चुनाव कोई लड़ रहा है तो कृष्णपाल गुर्जर जी लड़ रहे हैं। कई लोग कह रहे हैं कि ललित नागर जी लड़ रहे हैं, मैं बता देना चाहता हूं वो तीन बार चुनाव लड़े, जिनमें से दो बार चुनाव हारे भी हैं। उनको आज किसी की मदद मिल रही है तो मैं सीधे आपके आज मन से कहना चाहता हूं, सीधा तौर पर कृष्णपाल गुर्जर जी उनकी मदद करने का काम कर रहे हैं। आपस में उसका खामियाजा किसी को भुगतना पड़ेगा तो भाजपा के विधायक को भुगतना पड़ेगा, क्योंकि उनके जितने पार्षद, जितने लोग, आज आप भरे मंच पे जाके कहीं भी देख लीजिए, सारे के सारे उनके पार्षदों के लोग, उनके कार्यकर्ता कृष्णपाल गुर्जर जी की ललित नागर की जनसभा कराने में लगे हुए हैं। तो क्षेत्र की जनता इस बात को बखूबी जानती है और इस बात को कह भी रही है, पर लेकिन जब क्षेत्र की जनता मन बना लेती है तो जब डब्बे खुलेंगे तब पता चलेगा क्या होगा।
तो ये जो नूरा कुश्ती चल रही है, मतलब आप ये समझें कि वो खुद कहीं और दिखाई दे रहे हैं कृष्णपाल जी, उनकी टीम कहीं और दिखाई दे रही है, तो ये कहीं भाजपा के लोगों को, ऊपर के लोगों को समझ में नहीं आता है।
हम्म। देखिए, ये तो भाजपा के नेताओं को समझना चाहिए, ये तो भाजपा के नेताओं की सोच है कि आप भाजपा में रहते हुए आप एक निर्दलीय प्रत्याशी की मदद करने का काम कर रहे हैं। पर यह स्वाभाविक भी है, जब ललित नागर जी ने 2024 के लोकसभा चुनावों में मंत्री जी की मदद करी तो आज वही उधार मंत्री जी चुकाने का काम कर रहे हैं ललित नागर जी की मदद करके।
ऐसा कहते हैं, चर्चा भी रहती है कि कृष्णपाल जी का बहुत मन था कि बेटे देवेंद्र को वहीं से लड़ाया जाए तिगांव vidhansabha सीट से, वो संभव नहीं हुआ और कहीं ना कहीं राजेश नागर जो है वो रोड़ा है इनके इस
हम्म। हम्म। देखिए, यही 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 तो दुख की बात है कि जब देवेंद्र चौधरी जी को टिकट नहीं मिली और राजेश नागर जी को टिकट मिली तो वही दुख है कि कहीं ये विधायक बन गया तो तुमको खामियाजा भुगतना पड़ेगा और बेटे की राजनीति खत्म हो जाएगी।
मिशन देवेंद्र में, मिशन देवेंद्र में कहीं रोड़ा है।
इसी को देखते हुए आज उनके सारे पार्षद, खुले मन से कह रहा हूँ, सारे के सारे पार्षद, कार्यकर्ता किसी के साथ लगे हुए हैं खुले तौर पे तो सीधा सीधा ललित नागर जी के साथ लगे हुए हैं। और आप ये समझिए, जब congress की सरकार बनने जा रही है तो क्षेत्र की जनता अब की बार ललित नागर जी को भी हराने का काम करेगी और राजेश नागर जी के साथ भी यही होगा, क्योंकि उनके साथ तो भीतरघात हो रही है। हमें तो कई बार तरस आ जाता है कि जब आदमी उसी की पार्टी के कार्यकर्ता उसी को हराने में लगे हों तो तरस आ जाता है।
Faridabad आप समझ सकते हैं कि तिगांव vidhansabha क्षेत्र में बड़ी राजनीति फिलहाल चल रही है, तो रोहित कैसे पार पाएंगे इस राजनीति से? ये जो राजनीति चल रही है, ये जो सियासत चल रही है, जो जिसके साथ है वो उसको हराने की कोशिश कर रहा है, जिसके साथ नहीं है उसको जिताने की कोशिश कर रहा है, ये तो एकदम बिल्कुल।
देखिए, मेरा व्यक्तित्व मानना है बनाने वाला कोई होता है तो इस क्षेत्र की जनता होती है। और आज वो जमाना चला गया कि आप किसी को ठेकेदारी दे दो और वो ठेकेदार कहे मैं आपकी पाँच दस हज़ार वोट डरा दूँ, आज वो समय नहीं है। हर आदमी, हर व्यक्ति अपने नेता से वन टू वन मिलना चाहता है। और जब आज पूरा इलाका इस बात को समझ रहा है कि कौन किसकी मदद कर रहा है, लेकिन इस क्षेत्र की जनता जो मन बना चुकी है उस मन को बदला नहीं जा सकता। कितना ही कोई किसी को डरा ले, धमका ले, लेकिन जब क्षेत्र की जनता अंदर जाके बटन दबाएगी ना, वो तब पता चलेगा जब आठ तारीख को डब्बे खुलेंगे कि कौन जीतता है और कौन हारता है।
रोहित, पाँच तारीख को वोटिंग होगी, आठ को नतीजे आएंगे। तिगांव की जो जनता है वो आपको मौका दे
हम्म हम्म
तो कैसा चेंज लाना चाहते हैं तिगांव में?
देखिए, बड़ा दुख होता है कि मैं जब कॉलोनियों में जाता हूँ तो सड़कों का तो अता पता ही नहीं है, पानी भरा पड़ा है, गंदगी का इतना बुरा हाल है कि मैं नर्क का जीवन कहूँगा उसको। उसको जीवन भी नहीं, नर्क का जीवन कहा जाएगा। आप गंदगी जाके देखिए किस बीमारी से लोग जूझ रहे हैं उस vidhansabha में। पंद्रह साल में कोई एक विधायक ऐसा नहीं आया जो कोई थोड़ा बहुत भी एक दो ऐसा काम कर पाता कि तिगांव vidhansabha क्षेत्र की जनता इस बात को कह पाए कि हमारे यहाँ काम हुआ। <clears throat> तो मैं अपने तौर पे मैं कई बार क्या है कि कई लोग कहते हैं रोहित विदेश जाता है, मैं ऐसी उसी विदेशों की तरह इस तिगांव विधानसभा क्षेत्र को बनाने का पूरा प्रयास करूंगा। चाहे वो सीवरों को लेके हो, चाहे वो सड़कों को लेके हो, चाहे वो रोजगार को लेके रहा हो, चाहे वो महिला सुरक्षा को लेकर गया रहा हो, और जो सबसे मेन दिक्कत लोगों को अपने घर को लेकर है, congress की जब सरकार आएगी, मेरी तरफ से पूरी बात रहेगी कि मैं vidhansabha में इस बात को उठाऊं कि जो लोगों के घर आज उनको पक्के तौर पे नहीं मिले, उनकी रजिस्ट्रियां खुलवाई जाएं जाएं ताकि उनको जो उनके मन में एक डर है कि उनके घर कोई आके कल कौन तोड़ दे, उस डर को निकालने का काम करूंगा। और बिजली की जो भारी समस्याएं चल रही हैं, लोगों को सड़कें जाम करनी पड़ती हैं, लेकिन कोई अफसर ऐसा नहीं जो फोन को उठा ले। मैं सूर्य विहार कॉलोनी में गया था, वहाँ बिजली की तार ऐसे थी कि दो बच्चों को करंट लगने से वो सफदरजंग हॉस्पिटल में एडमिट है। मैंने एससी साहब को फ़ोन किया कि एससी साहब ये क्या हो रहा है, क्षेत्र की जनता परेशान है, दो बच्चे घायल होकर हॉस्पिटल में एडमिट हैं। लेकिन मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने मेरी, जब मेरी उनसे फ़ोन पे बात हुई, अगले दिन उन्होंने लाइन को ठीक करने का काम किया। तो अगर ऐसे ही सारे अफसर मिलकर काम करने की कोशिश करें तो तिगांव विधानसभा क्षेत्र में सुधार हो सकता है।
सेहतपुर का भी वाकया है, अभी वो छोटा बच्चा गंदा पानी जो भरा हुआ था वहाँ, उसमें डूबकर उसकी मौत हो गई। वो सीसीटीवी फुटेज भी आया उसका, बड़ा विभत्स दृश्य था वो।
हम्म। देखिए, सुधार की सोच से तो इनमें से कोई आया ही नहीं ना। दुख होता है जब ऐसे हादसे हो जाते हैं, उस परिवार के दुख को कोई समझ सकता है तो वो परिवार ही जानता है इस बात को कि आज उस परिवार पे क्या बीत रही है। ये जो बाकी नेता घूम रहे हैं, अगर इन्होंने उसमें से थोड़ा भी सुधार कर दिया होता तो उस बच्चे की जान बचाई जा सकती थी। लेकिन इन्होंने केवल और केवल अपना सुधार करने की राजनीति करी, जहां अपनी प्लॉटिंग करी वहां तो सड़क भी बनवा दी और बाकी जनता तिगांव विधानसभा क्षेत्र की जनता को गड्ढे में डालने का काम किया। तो सुधार अपना ही अपना सुधार करते रहे, जब क्षेत्र की जनता के बारे में नहीं सोचते तब ऐसे हादसे हो जाते हैं। तो मेरा, मेरी पूरी मदद रहेगी उस परिवार के लिए और हमेशा हम उस परिवार के साथ खड़े रहेंगे।
रोहित जी, हमारे स्टूडियो पधारने के लिए, हमसे बातचीत करने के लिए, हमें समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत धन्यवाद।
तो FARIDABAD जोड़ेंगे आपको लगातार ऐसी ही और राजनीतिक चर्चाओं के साथ अपने इस वीओएफ पॉडकास्ट में। बहुत बहुत धन्यवाद।